नमस्कार, मैं पारितोष शर्मा, प्रोफेसर बड़ा बिजनेस, स्वागत करता हूं आप सभी का बड़ा बिजनेस के इस प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्स में जो है CRM यानी customer relationship management. ये है एक brand new problem solving course और इस कोर्स की इंट्रोडक्शन वीडियो अगर आप ये देख रहे हैं ना तो आप बहुत ही लकी हैं। मैं आपको बताता हूं क्यों। देखिए, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी बिजनेस का फ्यूचर है और CRM डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी बिजनेस का जब शुरू होता है ना, CRM उसकी पहली तीन सीढ़ियों में से एक है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जरूरी है, ये बात सभी जानते हैं, लेकिन अपने बिजनेस को डिजिटल कैसे बनाएं ये जो जान गया ना वही बनाता है बड़ा बिजनेस। ये बहुत राज की बात है। इसका परफेक्ट एग्जाम्पल है बड़ा बिजनेस, हमारी कंपनी। डॉक्टर Vivek Bindra चाहते तो अपनी ट्रेनिंग्स का बिजनेस बड़ा कर सकते थे, वो ट्रेनिंग डिलीवर करते करते अपने आप को बड़ा कर सकते थे, पर उनको दिखी डिजिटल अपॉर्चुनिटी, उनको दिखा भारत का स्केल, उन्होंने लॉन्च किया बड़ा बिजनेस का एप्लीकेशन। इस कोर्स को बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से क्यूरेट किया गया है आप सभी लोगों के लिए। आ, मैंने आपको ये एग्जाम्पल इसलिए दिया ताकि आपका विजन खुल जाए, आपको दिखे एक बड़ा विजन और आप डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ सोचना शुरू करें, अपने बिजनेस को डिजिटल बिजनेस में कन्वर्ट करने के लिए सोचना शुरू करें। ये पूरा का पूरा कोर्स चार स्टेजेस में डिवाइडेड है आपके लिए। सबसे पहली स्टेज है जिसमें आपके बेसिक्स और फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग किए जाएंगे। किसी भी बिल्डिंग की अगर नींव मजबूत होगी ना तो बिल्डिंग हमेशा सालों साल चलेगी, अगर नींव मजबूत नहीं होगी ना तो कोई फायदा नहीं है। तो पहली स्टेज में जितनी भी वीडियोस हैं वो बेसिक है, फाउंडेशन बनाएंगी आपका। फिर है स्टेज टू, वाई, क्यों जरूरी है CRM को समझना आपके लिए। और ये चीज हमने समझाई है बिजनेस के यूज केसेस लेकर, और इसमें आपको चार पावरफुल असली कंपनीज की केस स्टडीज भी दी हैं ताकि आप समझें कि किस तरीके से इन कंपनीज ने अपने बिजनेस को बढ़ाया। फिर बारी आती है स्टेज थ्री की, जिसमें हमने आपको बताया हाउ, यानी आप इंप्लीमेंट कैसे करेंगे अपने बिजनेस में इस पूरे के पूरे CRM software को। स्टेज फोर इस बिजनेस का वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें आपको बताया गया है कि सही वेंडर कैसे आप चुनेंगे अपने बिजनेस में CRM इंप्लीमेंट करने के लिए। टॉपिक्स जो कवर किए हैं इस पूरे के पूरे कोर्स में, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो बेस जो बेसिक टॉपिक्स कवर किए हैं, जो फाउंडेशन के टॉपिक्स हैं, वो है what is digital transformation, second what is the CRM software, होता क्या है CRM software, थर्ड है types of CRM. CRM software केवल एक टाइप का नहीं होता, बहुत सारे टाइप्स होते हैं। बहुत इंटरेस्टिंगली बताया गया है इस पूरी की पूरी वीडियो में। और बार बार बता रहा हूं, वेंडर आएगा पर आपका पैसा और समय बर्बाद नहीं करेगा, हर एक वीडियो की गारंटी ले रहा हूं मैं। चौथी वीडियो है difference between CRM and E R P. बहुत सारे लोग ये नहीं जान पाते कि CRM और ईआरपी में फर्क क्या है। उनको लगता है ईआरपी लगवा लिया तो CRM की जरूरत नहीं और CRM लगवा लिया तो ईआरपी की जरूरत नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पांचवा topic funnels and automated triggers. एक कमाल की बात आपको अभी के अभी बता रहा हूं, marketing automation जिस दिन आपके बिजनेस में हो गई ना तो आप चैन की नींद सो रहे होंगे और चौबीसों घंटे सातों दिन लीड्स आती रहेंगी आपके बिजनेस में। ये चक्का चलता रहेगा, अनलिमिटेड चलता रहेगा। इतनी सारी लीड्स आएंगी ना आपके बिजनेस में कि आपको अपनी सेल्स टीम बढ़ानी ही बढ़ानी पड़ेगी। पर वो केवल तब होगा जब आप फनल्स, लीड फनल्स कैसे बनाते हैं और ऑटोमेटेड ट्रिगर्स यानी ऑटोमेटिक तरीके से कैसे उन लीड तक सही आपकी इंफॉर्मेशन पहुंच पाए, वो सब कुछ CRM software करेगा आपके लिए। फिर स्टेज टू पे हम आते हैं, जहां पे हमने कवर किया है why should you adopt a C R M software, आपको क्यों करना चाहिए ये, कोई तो सॉलिड कारण होना चाहिए ना, इसमें आपको बहुत सारे कारण मिलेंगे। सेकंड हमने वीडियो की है एक बहुत इंपॉर्टेंट, जिसमें हमने कहा है कि C R M needs assessment checklist, यानी मान लीजिए अगर आपने अपना मन बना लिया, आपने सोच लिया हाँ भाई CRM लगवाना है मुझे अपने बिजनेस के अंदर, तो अब कैसे आप अपनी नीड्स को असेस करोगे? भाई आपका हो सकता है छोटा बिजनेस हो, किसी का बहुत बड़ा बिजनेस हो और किसी का बहुत ही ज़्यादा बड़ा बिजनेस हो, हर एक की नीड्स डिफरेंट होंगी, हर एक की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होंगी। हमने एक चेकलिस्ट आपको दी है, बनी बनाई चेकलिस्ट। इस चेकलिस्ट को अगर आपने ध्यान से बस केवल इस चेकलिस्ट को फॉलो कर लिया, सिर्फ इसको फॉलो करना है, कुछ नहीं करना, स्टेप वन से लेकर स्टेप टेन आपको केवल फॉलो करनी है चेकलिस्ट, बस ये कर लिया ना तो आपकी नीड्स की क्लैरिटी हो जाएगी आपको। और नीड्स की क्लैरिटी इसलिए जरूरी है क्योंकि जब वेंडर आएगा तो फ्रॉड नहीं कर पाएगा, आप अपनी नीड्स एकदम क्लियर तरीके से उसके सामने रख पाएंगे। फिर आपको पांच चीजें नहीं बेचेगा, आप उसको बोलेंगे साहब देखो मुझे एक ही चीज चाहिए, एक ही चीज का पैसा बताओ ना, पांच चीजें नहीं चाहिए मुझे आज। हाँ जब चाहिए होंगी, जब मैं बड़ा बिजनेस बन जाऊंगा तब तब आ जाना, फिर मुझे पांच चीजें दे देना। आ, फिर हमने नेक्स्ट बताया कस्टमर सेगमेंटेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे कस्टमर्स को सेम स्केल पे, हर एक को वो कहते हैं ना सेम साइज फिट्स ऑल, अगर आप देना शुरू करेंगे तो कभी भी आ, काम नहीं चलेगा। कस्टमर सेगमेंटेशन कैसे करते हैं, how to increase sales with C R M, how to increase sales with C R M, ये है पहला बिजनेस यूज केस। मैंने आपको कहा था ना कि हमने स्टेज टू के अंदर बिजनेस यूज केसेस समझाए हैं, तो सबसे पहला सेल्स का यूज केस समझाया है। उसके बाद difference between C R M and marketing automation, यानी marketing automation जिसकी अभी मैं बात कर रहा था, और CRM में फर्क क्या है और दोनों कैसे आपको इंप्लीमेंट करने हैं अपने बिजनेस के अंदर। फिर CRM फॉर कस्टमर सर्विस, हमने सेल्स की बात की, marketing automation की बात की, कस्टमर सर्विस की बात की, और चौथी हमने बात की है इंटर टीम collaboration की। देखिए जैसे जैसे कंपनी बड़ी होती रहती है ना, चैलेंज हर कंपनी में ये होता है कि टीम, हर एक टीम ना आपस में अलग अलग काम करना शुरू कर देती है। हर एक को लगता है ये इंटर टीम कॉम्पिटिशन चल रहा है और collaboration कम हो जाती है। उसके लिए CRM software जैसे आप इंप्लीमेंट करेंगे सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी आपकी। फिर बारी आती है traditional versus social C R M. तो ट्रेडिशनल CRM क्या होता है, सोशल CRM क्या होता है। नाइन्थ जो हमने आपको दिया है वो केस स्टडीज दिए हैं, चार पावरफुल केस स्टडीज। मजा आ जाएगा जब आप ये केस स्टडीज सुनेंगे, आपको क्लैरिटी हो जाएगी दिमाग में कि भाई ये तो इंप्लीमेंट करना ही करना है। फिर स्टेज थ्री पर हम आएंगे और स्टेज फोर मैं दोनों मिक्स कर रहा हूं, जहां पे हमने बात की है comparison of top eight C R M softwares. देखिए इस स्टेज पर जब आप आ जाएंगे ना तो आप उस स्टेज पर है जब आप इंप्लीमेंट करने की ताकत रखते होंगे CRM को अपने बिजनेस के अंदर। हमने आपको आठ CRM software इसमें बताए हैं। फिर हमने आपको बताया how to choose the right vendor. अब आई ना बात, how to choose the right vendor. Sir हमने आपको चेकलिस्ट दी है और ये चेकलिस्ट बस आपको वेंडर को बुलाना है, चेकलिस्ट और उससे बात करते करते बस चेकलिस्ट पे टिक करते रहिएगा। जब सारे टिक हो जाएंगे तो वो सही वेंडर होगा, जिस पे कम टिक होंगे वो गलत वेंडर होगा आपके लिए। अब आप चूज करेंगे सही वेंडर कौन है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दी है, ये बहुत क्रिटिकल है मेरे हिसाब से।
CRM इंप्लीमेंट होने के बाद भी ना कई बार फेल हो जाता है। आपने इंप्लीमेंट कर दिया, पैसा खर्च कर दिया, समय खर्च कर दिया, सारी टीम को इकट्ठा बुला लिया, CRM इंप्लीमेंट हो गया, तालियां बज गई, उसके बाद फेल। CRM फेलियर कैसे बचेगा उस और उसको कैसे बचाना है, उसके पच्चीस पॉइंट्स दिए हैं एक ही वीडियो के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हमने आपको बताया है दस ऐसे स्टेप्स परफेक्ट CRM इंप्लीमेंटेशन करने के लिए क्या वो स्टेप्स होते हैं। फिर बारी आती है CRM मैट्रिक्स की, बहुत जरूरी है। कहते हैं ना, what gets measured gets done. जिसकी मेजरमेंट है वो काम होता है, जिसकी मेजरमेंट नहीं है वो काम नहीं होता साहब। बहुत क्रिटिकल मैट्रिक्स है और मैं आपको वादा कर रहा हूं, गारंटी दे रहा हूं आपको, जैसे ही वेंडर आएगा ना, बस उसको ये शीट थमा देना, बोल देना बस मुझे यही मैट्रिक्स मेजर करनी है और मुझे कुछ मेजर नहीं करना। आपने अगर इतनी ही मैट्रिक्स मेजर मेजर करनी है अपने बिजनेस के अंदर, मेरा वादा है आपसे कि आप तीन महीने के अंदर अंदर ये कोर्स देखने के बाद वापस आएंगे और आप बड़ा बिजनेस को ना बहुत बड़ी एक जादू की झप्पी देंगे, एक बड़ी हक देंगे और बोलेंगे वाह भाई मजा आ गया, ये मैट्रिक्स मैंने इंप्लीमेंट की और देखो आज मैं बिजनेस का ऑपरेटर नहीं हूं, अब कंट्रोलर और मैनेजर बन चुका हूं। Last but not the least, हमने आपको एक बहुत पावरफुल वीडियो देखी है अडॉप्शन ट्रेनिंग पे। देखिए CRM जनरली फेल होता है बहुत कारणों से, बट एक जो सबसे बड़ा कारण है वो है अडॉप्शन, कि आपने तो इंप्लीमेंट करा दिया भाई, आप तो सीईओ, मैनेजिंग डायरेक्टर, ओनर है अपने बिजनेस के, आपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर दिया CRM, पर अडॉप्शन नहीं हुआ। अरे भाई साहब आपकी टीम ने मना कर दिया, टीम कह रही है ये नहीं करूंगा मैं, सॉरी सॉरी सॉरी। अरे आपकी सेल्स टीम कह रही है कि आ, ये इतनी ट्रांसपेरेंसी, मुझे अपने सारी सेल्स लीड्स के नाम लिखने पड़ेंगे, अरे इतना सारा काम कौन करेगा, यही काम करते रह गए तो सेल्स कब करेंगे। ये सब बहानेबाजी खत्म हो जाएगी अगर आप ये ट्रेनिंग प्रोग्राम, हमने पूरा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम डिजाइन करके दिया है आपको, ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको इंप्लीमेंट करना है और अपने वेंडर को बताना है कि जब जैसे ही CRM इंप्लीमेंट हो जाएगा, CRM इंप्लीमेंट होने से पहले और इंप्लीमेंट होने के बाद ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आपका वेंडर लेगा आपके लिए। ये बहुत पावरफुल कोर्स है और मैं आपको वादा कर रहा हूं कि ये कोर्स जैसे आपने देख लिया तो CRM इंप्लीमेंट करने के लिए आप तैयार हैं सौ परसेंट। मुझे उम्मीद है कि इंट्रोडक्शन वीडियो देखने के बाद अब आप पूरी तरीके से, पूरे मन से, एकदम चैलेंजिंग तरीके से तैयार हैं और आप पूरा कोर्स एंड टू एंड जरूर देखेंगे। बहुत अमेजिंग एग्जांपल्स दिए गए हैं हर वीडियो के अंदर, आपको बहुत मजा आने वाला है। बड़ा बिजनेस के इस problem solving course CRM की ये जर्नी अब शुरू होती है आपके लिए। इंट्रोडक्शन वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत